ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी हम Oscars 2023 95th Academy Awards के Winners की पूरी लिस्ट के बारे में चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं बेस्ट एक्टर से। शुरुआत बेस्ट एक्टर से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि लगभग डेढ़ महीने पहले ही, आ, जितना मुझे याद है 5 फरवरी को मैंने जब The Whale का रिव्यू किया था तो उसमें ही मैंने आपको बताया था कि इसमें कोई संदेह नहीं है, मुझे मुझे पूरा विश्वास है कि इस वर्ष का बेस्ट एक्टर का Award ब्रेंडन फ्रेजर को ही मिलने वाला है। वो क्लिप आप देखिए, ब्रेंडन फ्रेजर इसमें मुख्य भूमिका में है और इतना मैं विश्वास से कह सकता हूँ कि उन्हें जो नॉमिनेशन मिला है वो बिल्कुल वर्थ था। केवल वर्थ था ये शब्द भी कम है, मुझे तो विश्वास है कि बेस्ट एक्टर का Award इस वर्ष उन्हें ही मिलने वाला है। मतलब इसमें मुझे कोई संदेह नहीं है ये फिल्म देखने के बाद में, क्योंकि जो पर... तो दोस्तों Oscars 2023 में ब्रेंडन फ्रेजर को ये जो बेस्ट एक्टर का Award मिला है वो बिल्कुल पूर्ण रूप से इसे डिजर्व करते हैं। इतना बढ़िया परफॉर्मेंस उनका उस फिल्म में था। अगर आपने हमारा The Whale का रिव्यू नहीं देखा तो प्लीज़ मैं प्रार्थना करता हूं आपसे कि हमारा व्हेल का रिव्यू आप अवश्य देखना। आ, अमेरिका के कई सारे लेफ्टिस्ट, लिबरल्स और भारत के भी कुछ वोक क्रिटिक्स के आपको रिव्यूज़ मिल जाएंगे जिन्हें The Whale बहुत प्रॉब्लमेटिक लगी थी, वो छाती कूट रहे थे, आपको मिल जाएंगे वीडियोस। कई सारे अमेरिकन यूट्यूबर्स के ये भी वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो काउंटर कर रहे हैं कि भाई The Whale को वोक्स और लेफ्टिस्ट और लिबरल्स क्यों हेट कर रहे हैं। इस पर आपको यूट्यूब पर वीडियोस भी मिल जाएंगे। बहुत ही मतलब आ, सारी बातें मुझे फिल्म की पसंद आई ऐसी बात नहीं है, पर फिर भी ओवरऑल जो फिल्म की मूल भावना थी ना वो अच्छी थी। बाकी आप हमारा The Whale का रिव्यू अवश्य देखना। बाकी किन किन को नॉमिनेशन मिला था बेस्ट एक्टर के इस Award के लिए वो देखिए। ऑस्टिन बटलर को एल्विस के लिए नॉमिनेशन मिला था, उसके बाद कॉलिन फरेल को the वेनिशीज ऑफ इनिशेरिन के लिए, ब्रेंडन फ्रेजर को The Whale के लिए जो वो Award जीत गए हैं, उसके बाद पॉल मेस्कल को आफ्टरसन के लिए और बिल नाई को लिविंग के लिए। The Whale छोड़कर ये बाकी चारों फिल्में मैंने नहीं देखी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बेस्ट एनिमेटेड फीचर फिल्म का Award मिला है गिलेर्मो डेल टोरो की पिनोकियो को। इसका हमने रिव्यू किया हुआ है। तो Nominations बाकी किन किन को मिले देखिए, गिलेर्मो डेल टोरो की पिनोकियो के अलावा Marcel the Shell with Shoes On, Puss in Boots the Last Wish, the Sea Beast और टर्निंग रेड। इसमें से मेरे अनुसार पिनोकियो ऑब्वियसली टेक्निकली ज़्यादा बेटर है पुस इन बूट्स से, आ, पर जहाँ तक बात है स्टोरी की, कैरेक्टर्स की, इमोशंस की, या वो क्या सीख देती है एनिमेटेड फिल्म उसकी, तो पुस इन बूट्स पिनोकियो से ऊपर जाएगी। पर हाँ, टेक्निकली विजुअली पिनोकियो ज़्यादा बढ़िया है।
पर अगर मैं बेस्ट एनिमेटेड फीचर फ़िल्म को कहूँगा तो वो पुस इन बूट्स को ही कहूँगा। उसका भी मेरा रिव्यू आप देखना, इतनी सुंदर फिलोसॉफी ना उस एनिमेटेड फ़िल्म की कि क्या कहना। तो इसमें से दो फ़िल्में मैंने केवल देखी हुई है, पिनोकियो और पुस इन बूट्स। टर्निंग रेड के लिए बहुत सारे मित्रों ने मुझे कमेंट किए थे कि एक बहुत ही एक वोक और कम्युनिस्ट प्रोपेगेंडा पर आधारित है, पर मैंने अभी तक देखी नहीं है, ट्राई करूँगा अगर समय मिलेगा तो। इसके बाद बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए एक्टर का Award जीता है के हुई क्वान ने everything everywhere everywhere all at once के लिए। तो इसका भी हमने रिव्यू किया हुआ है, everything everywhere all at once का। और लिटरली जैसा कि मैंने उसके थंबनेल पर उस समय लिखा था, लिटरली ये फिल्म एक परमाणु बम है जो आपकी फैमिलीज को डिस्ट्रॉय कर सकती है। और इसी कारण से इस वर्ष सबसे ज़्यादा अवार्ड्स इसी फिल्म को दिए गए हैं Oscars की ज्यूरी के द्वारा। अपने आप को न्यूट्रल दिखाने के लिए उन्होंने कुछ बाकी फिल्मों को भी अवार्ड्स अवश्य दिए हैं, क्योंकि पिछले लगभग आठ दस वर्षों से Oscars का नाम इतना खराब हो गया था हॉलीवुड में, अमेरिका में, कि लोग लिटरली यूट्यूब पर वीडियोस बना बनाकर Oscars को ट्रोल कर रहे थे कि ज़्यादातर जो वोक और प्रोपेगेंडा की फिल्में हैं उनको ही Oscars में Award दिए जा रहे थे। लगभग पिछले दस ग्यारह वर्षों से लोग परेशान हो गए थे। तो फिर से अपने आप को रिलेवेंट रखने के लिए इस वर्ष Oscars ने थोड़ा सा अपने आप को न्यूट्रल रखने का प्रयास किया है। पर देखिए फिर भी सबसे ज़्यादा अवार्ड्स उन्होंने एक वोक प्रोपेगेंडा वाली फिल्म फिल्म को ही दिया है, everything everywhere all at once को, जिसमें डिप्रेशन को रोमांटिसाइज किया है, सुसाइड को रोमांटिसाइज किया है और प्योरली एलजीबीटीक्यू एजेंडा पर आधारित फिल्म है, जिसमें एक बेटी है जो लेस्बियन, जिसे लेस्बियन दिखाया है, उसके जो माता पिता है उनकी लॉन्ड्री है जिन्होंने जीवन भर मेहनत की हुई है, पर बेटी को भाई अभी फ्रीडम चाहिए, हाँ, सेक्सुअल लिबरेशन चाहिए। और फिर वो धमकी दे रही है पेरेंट्स को कि अगर आपने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया मैं जैसी हूँ तो देखो मैं सुसाइड कर लूँगी, मैं एक ब्लैक होल में चली जाऊँगी। एक ब्लैक होल दिखाया है डोनट की तरह, जिसे एक सिंबॉलिक वे में सुसाइड के रूप, सुसाइड के प्रतीक के रूप में दिखाया है कि भाई अगर आप अपने बच्चों को जैसे वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो जैसी लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं वैसे नहीं जीने देंगे, तो वो तो भाई सुसाइड कर लेंगे, डिप्रेशन में चले जाएंगे, वो ब्लैक होल में चले जाएंगे। इन बातों को रोमांटिसाइज किया है फिल्म में। हालांकि वही सब फालतू सी दो एकदम थर्ड क्लास मेंटेलिटी की, वोक मेंटेलिटी की बातें फिल्म में दिखाई है, पर प्रेजेंटेशन या जिस प्रकार से उन्होंने कहानी को, इन सारी बातों को प्रेजेंट किया है, कहानी को जो ट्रीटमेंट दी है, जो क्रिएटिविटी है डायरेक्टर की, ऑब्वियसली वो बात तो माननी पड़ेगी। मैंने जब everything everywhere all at once का रिव्यू किया था तो उसमें भी मैंने लगभग आधे video तक <laughs> यही बात मैंने कही थी कि भाई आप वोक फिल्म मेकर्स को, लेफ्टिस्ट फिल्म मेकर्स को कितना ही उनकी आलोचना कर लीजिए, पर यह बात हमें माननी पड़ेगी कि क्रिएटिविटी के मामले में, या technically extremely well made film बनाने के मामले में उनका हाथ कोई नहीं पकड़ सकता कम्युनिस्ट फिल्म मेकर्स का। दूसरी तरफ राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स, चलो हॉलीवुड में तो है कम से कम कुछ जो प्रॉपर वे में, टेक्निकली बेटर वे में फिल्में बना सकते हैं, पर भारत में तो हमारे राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स को बस चिल्ला चोट वाली फिल्में बनाने के अलावा और कुछ आता नहीं, और वो खुद ही अपना फिर मजाक बना लेते हैं। इसमें से बस द फेबलमेंस को मैंने देखा है और everything everywhere all at once, दोनों का हमने रिव्यू किया हुआ है। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि हमारा everything everywhere all at once का रिव्यू प्लीज़ आप ज़रूर देखना। ये कुछ बहुत महत्वपूर्ण वीडियोज़ है, जैसे कि the Whale, everything everywhere all at once और पुस इन बूट्स। इसके बाद बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है जेमी ली कर्टिस को, वो भी फिर से everything everywhere all at once के लिए। इसके बाद बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर को फीचर का अवार्ड मिला है नेवलनी को। इसके बाद best live action short film का अवार्ड मिला है एन आयरिश गुड बाय को। सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है all quiet on the western front को। कल रात को ही मैंने ये फिल्म देखी, अभी तक मैंने इसका रिव्यू नहीं किया है, जल्दी ही आज शाम तक या कल तक मैं इसका रिव्यू अपलोड करूँगा। और बिल्कुल बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड ये फिल्म डिज़र्व करती है। हालांकि फिल्म एक एंटाई वॉर थीम पर आधारित है, डिटेल में हम चर्चा करेंगे, पर बिल्कुल सिनेमेटोग्राफी फिल्म की बहुत बढ़िया थी। इसके बाद बेस्ट मेकअप एंड हेयर का अवार्ड मिला है The Whale को, और वो बिल्कुल डिज़र्व करती है ये फिल्म ये अवार्ड, क्योंकि ब्रैंडन फ्रेजर उनका वज़न जिस प्रकार से जितना दिखा है ना, और वो बिल्कुल फिल्म में रियल लगता है, ऐसा नहीं कि बस बॉडी सूट पहन लिया है, नहीं ऐसा नहीं है। इसके बाद बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइन का अवार्ड मिला है ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर को, और उसके साथ में ही Babylon, Elvis, everything everywhere all at once और Mrs Harris goes to Paris, इन्हें नॉमिनेशन मिला है। इसके बाद बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का अवार्ड मिला है all quiet on the western front. अगर भारत की तरफ से जो भी फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया जिनकी भी तरफ से फिल्म चूज़ की जाती है Oscars में भेजने के लिए, वो अगर RRR को चूज़ करते तो यहाँ पर आज नॉमिनेशंस में RRR का भी नाम होता, और ये बहुत सारी पॉसिबिलिटी है कि RRR वो अवार्ड जीत भी जाती, पर नहीं भेजा गया भारत की तरफ से। इसके बाद बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड मिला है द एलिफेंट विस्पर्स विस्परर्स। इसके बाद बेस्ट एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म का अवार्ड मिला है the boy the mole the fox and the horse, और उसके अलावा नॉमिनेशंस मिले हैं द फ्लाइंग सेलर को, आइस मर्चेंट्स को, माई ईयर ऑफ डिक्स, और उसके बाद an ostrich told me the world is fake and I think I believe it. इसके बाद बेस्ट प्रोडक्शन डिज़ाइन का अवार्ड मिला है all quiet on western front, जो मैंने कहा टेक्निकली विजुअली बहुत बहुत बढ़िया सुंदर दिखती है फिल्म वो। इसके अलावा Avatar the way of water, Babylon, Elvis और द फेबलमेंस ये नॉमिनेशन मिला है। इसके बाद बेस्ट ओरिजिनल स्कोर का अवार्ड मिला है all quiet on western front को। बेस्ट विजुअल इफेक्ट्स का अवार्ड Obviously Avatar the way of water को मिला है। बाकी All Quiet on Western Front, the Batman, Black Panther, Wakanda Forever, Top Gun Maverick इन्हें नॉमिनेशन मिला है। बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले का Award फिर से Everything Everywhere All at Once को मिला है। इसके बाद बेस्ट एडेप्टेड स्क्रीन प्ले का Award मिला है वुमेन टॉकिंग को और नॉमिनेशन मिले हैं बाकी All Quiet on Western Front, Glass Onion, a Knives Out Mystery, ये फिल्म तो एक मजाक थी <laughs> और इसे नॉमिनेशन मिलना उससे भी बड़ा मजाक है। और उसके बाद लिविंग, टॉप गन मैवरिक, इन्हें ये नॉमिनेशन मिला है। इसके बाद बेस्ट साउंड का Award मिला है टॉप गन मैवरिक को। इसके बाद best original song RRR के नाटू नाटू सॉन्ग को मिला है। और इसके साथ नॉमिनेशंस मिले हैं Applause, Tell It Like a Woman, Hold My Hand Top Gun के लिए, Lift Me Up Black Panther Wakanda Forever से और This Is a Life Everything Everywhere All at Once. Best editing का Award मिला है Everything Everywhere All at Once को। बेस्ट डायरेक्टर का Award फिर से Everything Everywhere All at Once को यह Award दिया गया है। बाकी नॉमिनेशन है Martin McDonagh The Banshees of Inisherin, Steven Spielberg The Fabelmans, Todd Field Tar और Ruben Ostlund Triangle of Sadness. Best lead actress का Award फिर से एक बार Everything Everywhere All at Once को दिया गया है मिशेल यो योआ को। बाकी नॉमिनेशन है Cate Blanchett Tar, Ana de Armas Blonde, Andrea Riseborough To Leslie और Michael Michelle sorry <laughs> Michelle Williams The Fabelmans. और अब सबसे आखिरी Award है बेस्ट पिक्चर का, जो फिर से Everything Everywhere All at Once को दिया गया है। बाकी नॉमिनेशंस है All Quiet on Western Front और Avatar the Way of Water, The Banshees of Inisherin, Elvis, The Fabelmans, Tar, Top Gun Maverick, Triangle of Sadness और वुमन टॉकिंग। चलिए, जो एक तो ऑल क्वाइट और वेस्टर्न फ्रंट का तो रिव्यू करूंगा ही, बाकी भी कुछ पॉसिबल अगर मुझसे हो, जैसे कि एल्विस या the banshees of Inisherin, कुछ और फिल्मों के इसमें से मैं रिव्यू करने का अवश्य प्रयास करूंगा। बाकी आपको क्या लगता है कि इसमें से कौन से Award आपको अवार्ड्स आपको सही लगे या कौन से सही नहीं लगे, आप किसे Award मिलते हुए देखना चाहते थे, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।